नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी exam में। दोस्तों आज हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं UP Lekhpal के previous year questions paper के बारे में। दोस्तों हम इसमें अभी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे 25 हिंदी के क्वेश्चन पेपर जो कि आपके प्रीवियस ईयर्स में पूछे जा चुके हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो के साथ। पहला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द नित्य बहुवचन है? हस्ताक्षर, प्राण, दर्शन या सभी? तो इसमें से आपका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ए, हस्ताक्षर। हस्ताक्षर आपका सही उत्तर है। नित्य बहुवचन है यहाँ पे हस्ताक्षर। क्वेश्चन नंबर टू, निम्न में से हिंदी में कितने कारक मान गए हैं? सही उत्तर है आपका ऑप्शन डी एट। विज्ञान किस पर विश्वास करता है? स्वर्ग, नर्क, सत्य या परलोक? इसमें सही उत्तर है आपका सत्य पे। विज्ञान आपका हमेशा सत्य पे विश्वास करता है। प्रश्न नंबर चार, इनमें से कौन से कवि सूफी हैं? सूरदास, कबीरदास, जायसी या तुलसीदास? आपके सही उत्तर है बी, जायसी। ठीक है दोस्तों, इस तरीके के क्वेश्चंस ही आपके यहाँ पे पूछे जाएंगे, हिंदी में भी इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आप सभी से। प्रश्न नंबर पाँच, खून का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? रक्त, भद्रा, आद्री या यक्ष? सही उत्तर है आपका यक्ष, ऑप्शन डी। खून का पर्यायवाची शब्द आपका है यहाँ पे यक्ष। दोस्तों इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, इसका पर्यायवाची आपका यहाँ पे पूछा जाएगा और इस चीज़ को आप लोग को ध्यान देना होगा, क्योंकि आप लोग सोचेंगे खून का पर्यायवाची शब्द रक्त हो सकता है, इस टाइप से आप सोच सकते हैं, लेकिन नहीं दोस्तों, इसका सही उत्तर है आपका यक्ष। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मदिरा का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? सीढ़ी, हाला, आद्री या भ्रंग? तो आपका सही उत्तर है दोस्तों बी, हाला। ठीक, हाला आपका यहाँ पे सही उत्तर है। प्रश्न नंबर सात, आविर्भाव का विलोम शब्द कौन सा है? निरोभाव, प्रकाश, अनुदार या अवसाद? सही उत्तर है आपका निरोभाव। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, धवल का विलोम शब्द कौन सा है? राघव, कृष्ण, मोहन या निर्धन? सही उत्तर है आपका ऑप्शन बी, कृष्ण। ठीक, धवल का विलोम शब्द होता है कृष्ण। पराधीनता शब्द में कौन सा उपसर्ग है? प, पर, प्र या पर? सही उत्तर है आपका ऑप्शन डी, पर। ठीक है दोस्तों, पराधीनता में कौन सा उपसर्ग है? उपसर्ग आपको पता होना चाहिए कि उपसर्ग क्या होता है। दोस्तों अगर आपको हिंदी के थोड़े नोट्स टाइप के आपको यहाँ पे डिटेल्ड में जैसे कि क्विक रिवीजन टाइप का हिंदी में आपको अगर चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं आपके लिए उसके ऊपर वीडियो लेके आऊँगा ज़रूर। जैसे कि उपसर्ग हो गया, प्रत्यय हो गए, संज्ञा हो गया, इन इन सब चीज़ की बेसिक नॉलेज आप लोग को पता होनी चाहिए। अगर इस चीज़ के बारे में आप जानना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में हमको कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर दस, प्रतिष्ठित शब्द में उपसर्ग क्या है? इति, प्रत, प्र या प्रति। तो आपका सही उत्तर है प्र। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, घबराहट में कौन सा प्रत्यय है? ए ट, बी हट, सी आहट या डी घबराना। आपका सही उत्तर है आहट। ठीक है दोस्तों, प्रत्यय पूछा है घबराहट, इसीलिए यहाँ पे हो जाएगा आहट। ठीक, इस तरीके से। अगला प्रश्न, भारतीय शब्द में कौन सा प्रत्यय है? ई, ती, ए या ई? तो आपका सही उत्तर है ए, ई, भारतीय। ठीक है, इस चीज में ध्यान दीजिएगा दोस्तों। ठीक है, तो इसी तरह दोस्तों उपसर्ग, प्रत्यय और संज्ञा उंज्ञा ये सब चीज़ें आप लोग को पता होनी चाहिए, क्योंकि इसके ऊपर ही क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न, मैं मेले में गया था, इसमें कौन सा काल है? सही उत्तर है आपका, इसमें से क्या होगा दोस्तों? आप लोग गैस कीजिए, मैं तो बताऊंगा ही, लेकिन आप लोग गैस कीजिए। और दोस्तों एक चीज़ और, इसमें मैं क्वेश्चन ये 25 क्वेश्चन है, ये पूरा बिल्कुल पेपर का ही है। अगर आप इसमें आपका 25 में 25 स्कोर करते हैं तो आप लोग की तैयारी अच्छी चल रही है। मैं आपके लिए और भी प्रैक्टिस सेट्स लाता रहूँगा, आप लोग इसकी प्रिपरेशन को करते रहिए। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को आप लोग ने कर ही लिया होगा, मैं आपको फिर इसके आंसर बता ही देता हूँ। इसका सही उत्तर है भूतकाल। मैं मेले में गया था, कौन सा काल है इसमें पूछा गया है। मैं मतलब गया था, ठीक, इसे ध्यान दीजिए, भूतकाल। प्रश्न नंबर 14, संहार का संधि विच्छेद क्या होगा? संहार का संधि विच्छेद क्या होगा? तो आपका सही उत्तर है सम प्लस हार। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा दोस्तों, संहार का संधि विच्छेद क्या होगा। ठीक, रमेश का संधि विच्छेद क्या होगा? दोस्तों जैसे इसमें भी जो जो टॉपिक्स हैं, हर टॉपिक से दो दो क्वेश्चंस पूछे गए हैं, इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इस चीज़ को जरूर आप लोग ध्यान दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो आपका इसका सही आंसर है रमा प्लस ईश, रमेश। ठीक, रमेश का होता है रमा प्लस ईश, रमेश। अगला प्रश्न, अनुचित में समास बताइए। इसमें दोस्तों कौन सा समास यूज होगा, आप लोग इसमें बताइए हमें। तो सही उत्तर है आपका अव्ययीभाव। ठीक है, अव्ययी भाव, अव्ययी भाव आपका यहाँ पे सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर 17, गगनचुंबी में से समास बताइए। तत्पुरुष, अव्ययीभाव, बहुव्रीहि या द्वंद्व समास। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है आपका ए तत्पुरुष। गगनचुंबी में समास तत्पुरुष होगा। रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं? 3, 5, 2 या 7। आपका सही उत्तर है ऑप्शन सी 2। रचना की दृष्टि से आपके 2 भेद हैं। ठीक, अगला प्रश्न, हंसना क्रिया क्या है? हंसना क्रिया क्या है? प्रेरणार्थक, संयुक्त क्रिया या सकर्मक या अकर्मक। ठीक, तो इसमें आपका सही उत्तर है प्रेरणार्थक क्रिया। हंसना एक आपको प्रेरणा देता है। ठीक है, प्रेरणार्थक क्रिया।
अगला प्रश्न, आलस्य से विशेषण बनाइए। ए आलसी, बी आलस, सी आलसी, डी आलस्य। ठीक है, तो इसमें से आपका सही उत्तर क्या होगा? आपका सही उत्तर होगा आलसी। आलस्य मतलब आलसी, आलसी को यहाँ पे जो होता है उसको आलसी कहा जाता है। ठीक है, चार दिन की चांदनी मुहावरे का सही अर्थ क्या है? खत्म होना, खूब प्रकाशित होना, थोड़े दिन का सुख या बेफिक्र रहना। तो आपका सही उत्तर है यहाँ पे थोड़े दिन का सुख। चार दिन की चांदनी मतलब थोड़े दिन के सुख को ही चार दिन की चांदनी कहा जाता है। टाट उलटना मुहावरे का शब्द सही अर्थ क्या होगा? तलाशी देना, सफाई करना, दिवाला निकालना या अपमान करना। तो आपका सही उत्तर है दिवाला निकालना। ठीक, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? ए आध्यात्मिक, बी आध्यात्मिक, सी आध्यात्मिक या डी आध्यात्मिक। तो दोस्तों इसमें शुद्ध वर्तनी करना है हमें और इसमें से आपको देख के हमको बताना है कि आपको इसमें सही शब्द कौन सा है। तो दोस्तों इसका सही आंसर है आपका डी आध्यात्मिक। आध्यात्मिक इस तरीके से लिखा जाएगा। ठीक, I hope आपको दोस्तों वीडियो पसंद आ रही होगी। वीडियो अगर थोड़ी भी पसंद आ रही है, आपके लिए हेल्पफुल साबित हो रही है, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखें और वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों रिक्त स्थानों की उचित शब्दों द्वारा पूर्ति कीजिए। वह डैश पूर्वक सबके सामने झुक गया। वह डैश पूर्वक सबके सामने झुक गया। तो सही उत्तर है आपका क्या होगा? विनय। वह विनय पूर्वक सबके सामने झुक गया। ठीक, तो आपका इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। शिक्षा का वास्तविक मानव को पूर्णता प्रदान करना करता है। ए सेवा, बी चिन्ह, सी लक्षण या डी उद्देश्य। तो आपका इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? मैं चाहूँगा कि आप लोग इसका कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं आंसर। ठीक है, ये आपके लिए दोस्तों ये होमवर्क रहेगा कि आप लोग इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। शिक्षा का वास्तविक डैश मानव को पूर्णता प्रदान करता है। ठीक, तो आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। मैं आपके लिए इसके अगले पार्ट्स भी लेके आऊँगा। वीडियो को पूरा का पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, और कमेंट बॉक्स में आंसर को बताना ना भूलें। ठीक है, ये आपके लिए होमवर्क है। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। एक और चीज़ दोस्तों, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपके 25 में कितने मार्क्स आए हैं। I hope आप लोग अपने करेक्ट मार्क्स को जरूर मेंशन करेंगे। ठीक है, जय हिंद, thank you.